तो हेलो दोस्तों, fireeyes gaming की एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे टॉप 10 सीक्रेट एंड जो कि बहुत ही लेटेस्ट है, बिल्कुल नए टिप्स एंड ट्रिक दूंगा जिनसे आप बहुत ही आसानी से ग्रैंड मास्टर अपने रैंक को पुश कर सकते हो, वो भी सोलो में। अगर आपके पास परमानेंट स्क्वाड नहीं है, आप स्क्वाड या फिर डुओ में रैंक पुश नहीं कर पा रहे हो, तो गाइज आप सोलो में बहुत ही आसानी से ग्रैंड मास्टर तक जा सकते हो। आपको जैसा कि पता है 26 जून को हमारा रैंक सीजन चेंज होगा और आपको अपने रैंक को पुश करना है, ग्रैंड मास्टर जाना है। ये वीडियो आप ही के लिए है, वीडियो को प्लीज जरूर से पूरा देखना। टॉप 10 सीक्रेट स्ट्रेटेजी के साथ टिप्स एंड ट्रिक, मतलब समझ रहे हो गाइज, इतना ओपी वाला वीडियो होने वाला है। आप गारंटी ले लो गाइज, 101% गारंटी देता हूं, इस वीडियो को पूरा देख लो, उसके बाद आपको ग्रैंड मास्टर जाने से कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है प्रथम, आप देख रहे हैं fireeyes gaming YouTube channel. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक ऐप के बारे में बताना चाहता हूँ जिसका नाम है U-Dictionary, जिसके जरिए आप इजीली इंग्लिश कमेंट्स को हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हो और हिंदी कमेंट्स को आप इंग्लिश में इजीली ट्रांसलेट कर सकते हो। इसमें एक फीचर है मैजिक ट्रांसलेट का, जिसको आपको ऑन करना है ऐप खोल के, और जो भी सेंटेंस आप कॉपी पेस्ट करते हो या फिर मैग्नीफायर के थ्रू आप जैसे उसको सेंटेंस पे लेके जाओगे आपको वो सेंटेंस ट्रांसलेट होके स्क्रीन के सामने आ जाएगा। तो आप कोई भी लैंग्वेज इजीली अंडरस्टैंड कर सकते हो और आप किसी को भी इंग्लिश में मैसेज करना चाहते हो तो आप ऑटो करेक्ट कर सकते हो, और अगर कोई ग्रामेटिकल एरर भी हो तो आप उसको भी इजीली फिक्स कर सकते हो। तो गाइस जल्दी से जाओ, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डाउनलोड करो U-Dictionary app. तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं हमारे टिप नंबर 1 की। उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ 6 7 8 9 10 ये जो 5 टिप्स है ना, इन टिप्स को अगर आप मिस करते हो तो आप बहुत कुछ मिस कर जाओगे अपने लाइफ में, बहुत कुछ। एंड गाइज आप I think शायद आप ग्रैंड मास्टर भी नहीं जा सकते उन टिप को अगर आप फॉलो नहीं करते हो। तो 6 7 8 9 10 इन टिप्स को जरूर से जरूर देख के जाना एंड जरूर से जरूर अपने गेम प्ले में अप्लाई करना। एक ही दिन में आप ग्रैंड मास्टर में होगे, ठीक है। तो अब चलते हैं हमारे टिप नंबर 1 की ओर, जो कि है लोड आउट। गाइज आपको लोड आउट में क्या क्या लेके जाना है, आपको always bonfire and scanner लेके जाना है। बॉन्टी कभी भी मत लेके जाना, क्योंकि बॉनफायर जो है ना वो आपको जब आप जोन के लिए जा रहे हो या फिर आपका हेल्थ कम है, आपके पास मेडकिट नहीं है, तो वो बॉनफायर ही आपको आपका हेल्थ HP return करेगा। एंड गाइज और कुछ नहीं, आपका बॉन्टी होगा तो बॉन्टी में आपको क्या मिलेगा, 3 का वेस्ट मिलेगा जो कि आपको पहले से ही लूट में मिल ही जाएगा, ठीक है। और गाइज स्कैनर जो होता है, स्कैनर सबसे जरूरी चीज है मैच में, क्योंकि वो आपको बता देता है कि आपके आसपास आपके साथ कितने बंदे उतर रहे हैं। और अगर आपको पता चले कि मेरे साथ एक दो बंदा उतर रहा है तो आपको अपना मतलब डायरेक्शन बदल लेना है, आपको किसी और जगह पे जाके लूट करनी है। अब सेकंड नंबर टिप आता है लैंडिंग। आपको सारे बता देंगे कि आपको जाना है बिल्कुल दूर वाले जगह में, आपको जहां बंदे ना मिले। बट गाइज आपको कहाँ जाना है, आपको जाना है वहां पे जहां पे आपको बंदे तो नहीं मिलने चाहिए, और ज्यादा लूट वाले जगह पे जाओगे ना तो वहां आपको कंफर्म है कि आपको बंदे मिलेंगे ही, ठीक है।
और अगर आप ऐसे जगह पे जाते हो जहां मतलब ज़्यादा लूट नहीं मिलती है, एटलीस्ट आपको एक गन, एक या दो गन, एक शॉर्ट रेंज एक लॉन्ग रेंज की गन मिल जाए और आपको सिंपली वहां पे एक वेस्ट और एक हेलमेट, बस इतना लूट चाहिए, बस एक ग्लूअल, एक वेस्ट, एक हेलमेट और दो गन, इतना मिल गया तो आप आराम से अपने रैंक को पुश कर सकते हो, ज़्यादा लूट की आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टिप जो कि थर्ड नंबर टिप है, कैंपिंग ऑन अ टावर। आपको टावर में कैसे कैंपिंग करनी है। सबसे पहली बात तो आपको टावर में या फिर घर में कैंपिंग करनी है। तो गाइज आपको टावर में अब कैसे कैंपिंग करनी है, सिंपली आपको टावर में आना है एंड गाइज आपको एक मेडकिट फेंक के उसके ऊपर लैंडमाइन लगा देना है, जो कि आपको पता ही है, ठीक है। अब गाइज बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, उनके मतलब वो टावर में कैंप करते हैं, ठीक है, और कोई बंदा टावर में चढ़ जाता है, वो कुछ नहीं करते, आने दो टावर में फिर मारेंगे। ऐसे में क्या होता है ना, वो बंदा ही मार के चला जाता है हमको। इसीलिए गाइस टावर में किसी भी बंदे को आने ही मत दो। मैं तो बोल रहा हूँ कि पास तक भी मत आने दो, दूर से जब आ रहा है ना ऐसे आपको मारना है, उठो एक बार फिर मारो, फिर डाउन बैठ जाओ, फिर से मारो, फिर डाउन बैठ जाओ, ऐसे आप टावर से किसी भी बंदे को आपको सामने आने ही नहीं देना है, ठीक है। बिल्कुल सेफली खेलना है आपको, ठीक है। और अगर बाई चांस कोई बंदा आ जाता है आपके पास तो सिंपली आपको यहाँ पे बैठना है, जैसे ही वो नीचे से ऊपर आएगा आपको सिंपली ऐसे हेडशॉट मार देना है। कभी भी एनिमी को टावर के ऊपर चढ़ने मत दो। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट टिप जो कि है how to camp on a building. आपको एक घर में कैसे कैंप करना है, इसके लिए मैं एक पर्टिकुलर वीडियो बनाना चाहता हूँ, क्योंकि मेरे पास बहुत सारी ऐसी टिप्स है जिससे आप घर में कैंप कर सकते हैं। एक एक घर का पर्टिकुलरली बताऊंगा कि आपको इस घर में कैसे कैंप करना है, बिल्कुल स्ट्रेटजीज के साथ। तो अगर आपको चाहिए नेक्स्ट वीडियो कि घर में कैसे कैंप करें, आप प्लीज नीचे कमेंट कर दो, मैं उसके लिए बहुत ही जल्दी वीडियो बनाऊंगा। अब गाइज यहाँ मैं सिंपली एक छोटा सा टिप दे देता हूँ कि गाइज आपको जब भी ये ऑयल बैरल मिले, क्या बोलते हैं इसको मेरे को सही से मालूम नहीं है, ये जब भी मिले इसको पहन के आपको सिंपली बैठ जाना है किसी भी कोने में, कोई भी एनिमी आपको जज नहीं कर पाएगा, कोई भी एनिमी। और आप इससे किसी भी एनिमी को मार भी सकते हो, ठीक है। और आपके सामने अगर कुछ लूट रहेगा तो वो लूटने के लिए आएगा एंड आप इजीली उसको हेड बैठा के मार सकते हो। हमारा जो नंबर 5 टिप है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ही ज़्यादा गाइस, इस टिप को आप ज़रूर से फॉलो करना। देखो मैंने इसको मारा, अब मेरे को हेडफोन में मेरा साउंड आ गया कि आसपास मेरे बंदा है। अगर मेरे को साउंड नहीं आता मैं क्या करता, मैं वहाँ लूटता रहता, बट मैंने यहाँ बंदे को खोजने के लिए मैं निकला और गाइस सही में यहाँ एक बंदा था। मेरे को पहले ही हेडफोन में साउंड आ गया। आपको ऑलवेज हेडफोन पहन के खेलना है, कभी भी बिना हेडफोन के कभी भी नहीं खेलना, ठीक है। हेडफोन ईयरफोन जो भी है, सस्ता वाला महंगा वाला कुछ भी हो गाइस, बस आपको साउंड आना चाहिए, ठीक है। हेडफोन ऑलवेज लगाओ। एक एक प्रो प्लेयर जो भी रैंक पुश करता है या फिर अच्छा खेलता है, कोई भी प्लेयर हमेशा हेडफोन का यूज करता है, ठीक है। अब देखो यहाँ टिप नंबर 6 है हमारी, 6 नंबर टिप है, अगर आपके पास लूट कम है या फिर आपके पास मेडकिट कम है या फिर सामने में 3 4 2 3 बंदे हैं या फिर आपको लगता है कि आप उससे हार जाओगे, एक बंदा है आप उससे डिफीट कर जाओगे, तो सिंपली आपको क्या करना है, आपको बैक ले लेना है। मैंने देखा है बहुत सारे बंदे क्या करते हैं, वो मतलब फाइट करना ही है, हार जाए कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसा नहीं करना है, बिल्कुल सेफ खेलना है आपको। एंड अगर आपको लगता है कि आप यहाँ विन नहीं कर पाओगे तो आपको यहाँ पे बैक ले लेना है। बैक लेके आपको साइड से निकल जाना है, पीछे से भाग जाना है एंड आपको सिंपली भाग के जोन के अंदर जैसे आप पहुंच जाओ, जैसे आपको लगे कि यहाँ आसपास बंदा ना हो, आप सिंपली मेडकिट करके वहां से निकल सकते हो। और सिंपली जैसे खेलते हो, रैंक पुश करते हो, टावर में बैठ के, घर में बैठ के आपको वो करना है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे टिप नंबर 7 की ओर। टिप नंबर 7 गाइज और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कतई जहर वाला टिप है कि गाइज आपको जब भी अपने टारगेट एरिया में जाना है या फिर जब भी आपको सर्कल के लिए जाना है, जोन के लिए जाना है, तो आप हमेशा कार का यूज़ करो। और ये ब्लैक लैम्बोर्गिनी या फिर वो जो ब्लू कार है उसका ही यूज़ करना, ठीक है। इसमें आपको डैमेज नहीं पड़ता और ये बहुत स्पीड चलती है। अगर आप दौड़ के जाओगे तो क्या होगा, एनिमी आपको बहुत ही आसानी से मार देगा, 2-3 बंदे घेर के मार देंगे, क्योंकि ये सोलो मैच है, ठीक है। तो देख सकते हो मैं कार से यहाँ पे आ गया एंड उसके बाद इस टावर पे देखो बंदा है, तो मैं यहाँ पे एक ग्लू लगा देता हूँ। ग्लू लगाने के बाद सिंपली उस बंदे का नीचे आने का मैं वेट करता हूँ। मेरे को बिल्कुल पेशेंस रखना है। अब मैं क्या करूँगा, मैं अगर ग्लू वाल तोड़ के ऊपर जाऊँगा वो मेरे को मार सकता है, ठीक है। मैं उसके नीचे आने का वेट करता हूँ कब तक वो बंदा नीचे आता है। पेशेंस बहुत ही ज़्यादा जरूरी है अगर आप रैंक पुश करना चाहते हो, ठीक है। तो देखो वो बंदा कूदे, ये देखो बंदा कूद गया। बंदे के कूदने के बाद सिंपली उसको इधर आने दो। मेरे को हेड का चांस था बट हेड लगा नहीं। मैं यहाँ सिंपली मैंने ग्लूवाल लगाया, बंदे को जितना हो सका मैंने डैमेज दिया और यहाँ फिर से ग्लूवाल, एक गोली का बचा बंदा और ये नहीं मारा तो मैं रिलोड में नहीं जाने दूंगा, मैं यहाँ XM8 से मैंने मार दिया। टिप नंबर 8 है जो कि और भी ओपी वाली है, आपको ऑलवेज घूम घूम के लूटना है। अगर आप घूम घूम के नहीं लूटते हो तो क्या होगा ना गाइस, आपको पीछे से एनिमी मार देगा, वो भी हेडशॉट। अगर आप घूम के लूटते हो तो आपको एनिमी डैमेज तो दे देगा बट वो आपको हेडशॉट नहीं मार पाएगा, ठीक है। टिप नंबर 9 की ओर बढ़ते हैं। टिप नंबर 9 में आपको क्या करना है, टिप नंबर 9 है हमारा कि गाइस आपको ऑलवेज अपने पोजीशन को चेंज करना है। अगर आप अपने पोजीशन को चेंज नहीं करोगे किसी भी एनिमी से आप विन नहीं कर पाओगे, ठीक है। मैं इधर से घूम के यहाँ पे आया, एनिमी को क्या लग रहा है मैं वहीं पे ग्लूवाल के पीछे हूँ, बट मैं यहाँ पे पहुंच चुका हूँ एंड वो जाएगा मेरे को ग्लूवाल के पीछे खोजने।
सिंपली मैं यहाँ से हेडशॉट उसको मार देता हूँ गाइस। उसको लगा कि मैं उधर हूँ इसीलिए वो आराम से वहाँ पे है, बट मैं यहाँ पहुँच गया हूँ, अपने पोजीशन को मैंने चेंज कर लिया, ठीक है। इसको बोलते हैं गाइस स्ट्रेटजी, इसको बोलते हैं आपका एक्सपीरियंस। आपका जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा आप उतना ही अच्छा खेल पाओगे, उतने ही अच्छे स्ट्रेटजी के साथ आप खेल पाओगे, ठीक है। टिप नंबर 10 में गाइस आपको हमेशा सर्कल के एंड में रहना है, ठीक है। सर्कल के एंड में आपको हमेशा रहना है। देख सकते हो ये है सर्कल, यहाँ बना है तो मैं इस साइड ही रहता हूँ। मेरे पास दो ग्लूवाल है इसीलिए मैं थोड़ा खुले में हूँ। कोई बात नहीं गाइस, कोई भी बात नहीं, आप हमेशा सर्कल के एंड में रहो। एक अच्छा सा कवर देख लो, ये जो कवर है ना, अगर मेरे को लेफ्ट से बंदा मारता है तो मैं इधर चल जाऊंगा, राइट से मारता है तो इधर चल जाऊंगा। देखो ये मैंने कवर खोजा, एक मतलब बहुत ही अच्छा परमानेंट कवर लगा मेरे को, इसीलिए मैं यहाँ पे आ गया। हमेशा आपको सर्कल के एंड में रहना है, आपको एंड अच्छा सा कवर खोज के रहना है, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे एक डेड बॉडी दिखा जिसमें मेरे को लगा अच्छा खासा लूट होगा, तो मैं यहाँ लूट लेता हूँ गाइस। इसके पास से मेरे को अच्छा खासा ग्लूवाल मिल जाएगा, देख सकते हो 10 ग्लूवाल हो गए मेरे यहाँ पे टोटल, ठीक है। तो गाइज अब मैं आसानी से इस मैच को विन कर सकता हूँ, बहुत ही आसानी से, क्योंकि मेरे पास ग्लूवाल है। और गाइज अब देखो ये सर्कल इधर बना तो मैं यहाँ भी आराम से कैंप करता हूँ, कोई हड़बड़ी नहीं दिखानी है। मैं चाहता तो आगे चला जाता और मैं एनिमी को मार भी देता, एक एनिमी को तो मैं मार देता और जो दूसरा वाला एनिमी होता ना वो मेरे को मार देता, because हम दोनों में फाइट हुई है और मेरा हेल्थ बहुत ही कम होगा, तो जो थर्ड पार्टी बंदा है, जो थर्ड बंदा है वो यहाँ पर ही फ़ायदा उठा के मेरे को मार के वो यहाँ पे बोया ले जाता, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूँ एंड दोनों का जब फाइट होगा तब मैं यहाँ फ़ायदा उठाऊंगा, ठीक है। अब देखो सर्कल मतलब जोन आ रहा है तो मैं यहाँ कवर बना लेता हूँ ग्लूवाल का और सिंपली मैं आगे चला जाता हूँ। आपको कभी भी मतलब आगे जाके ग्लूवाल नहीं लगाना है, वरना आपको एनिमी डैमेज दे सकता है। आपको पहले ग्लूवाल लगाना है फिर आगे जाना है। देखो इसको बोलते हैं स्ट्रेटेजी। देख सकते हो यहाँ जोन बिल्कुल यहाँ आ गया है। मैं वेट कर रहा हूँ कि कब दो बंदों का फाइट होगा और मैं बीच में जाके फायदा लूंगा। टिप नंबर 10 यही है कि बूया अगर आपको चाहिए कभी भी बीच में मत जाके फाइट मत लो। आपको हमेशा पेशेंस रख के बिल्कुल साइड में रहना है कि दो बंदों का जब भी फाइट होगा आपको वहां पे विन कर लेना है मैच को, एक बंदे को मार के, क्योंकि दोनों में फाइट हुआ रहेगा तो दोनों बंदा बिल्कुल डैमेज्ड होगा और आप आसानी से उनको मार सकते हो। सर्कल आ रहा, मैंने ग्लूवाल लगाया, इधर फिर से ग्लूवाल और फिर से इधर ग्लूवाल लगाया और अब देखो क्या होता है गाइस। अब देखो एनिमी उधर गया, मैंने मारा, लगा नहीं तो मैंने यहाँ पे फिर से ग्लूवाल लगाया और फिर इधर आके दोनों साइड से अपने को कवर कर दिया और दोनों साइड से अब मेरे को कोई नहीं मार सकता, ठीक है। तो अब मैं यहाँ एक मेडकिट कर लेता हूँ, लेकिन टाइम नहीं दिया, ये बंदा आ गया था तो मैं फिर से ग्लूवाल लगा देता हूँ। तो गाइस अब देख सकते हो सिंपली यहाँ पे दोनों बंदे एलिमिनेट हो गए। क्यों हो गए? मैं सर्कल को कवर करता रहा, सर्कल को कवर करता रहा वो, और वो जोन में फंस के एलिमिनेट हो गए। ये होती है हमारी स्ट्रेटेजी। इस स्ट्रेटेजी के साथ अगर आप खेलते हो हर एक मैच को आप बुया कर पाओगे, हर एक मैच को विन कर पाओगे, और हर एक मैच अगर आप विन करते हो आसानी से आप ग्रैंड मास्टर जा सकते हो। अगर आपके पास वैसा एक्सपीरियंस है, अगर आपका लेवल अच्छा है, आप अच्छा प्ले कर पाते हो गेम को, तो गाइज आप जा सकते हो गाइज, ठीक है। ग्रैंड मास्टर जाना कोई मुश्किल बात नहीं है, लेकिन आपको दिन रात गेम को प्ले करना होगा। बस यही एक टर्म एंड कंडीशन है, आपको ज्यादा से ज्यादा गेम को प्ले करना होगा, ठीक है। तो बस यही थी आज की कुछ 10 tips and tricks and strategies जो कि I think आपको पसंद आई होगी। अगर गाइज आपको लगता है कि इन सारे टिप्स को आप फॉलो करके अपने रैंक को पुश कर सकते हो, हेरोइक या फिर ग्रैंड मास्टर आप जा सकते हो, तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक कर देना एंड अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, because आपके दोस्त भी ग्रैंड मास्टर जा सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। एंड बस गाइस यही थी आज की हमारी कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड उसके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर सेट कर देना। एंड गाइस जाओ जाकर डाउनलोड करो U-Dictionary app, link description में है एंड आपको कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा, तो जाओ जल्दी से डाउनलोड करो। एंड अब मिलते हैं हम किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।